हेल दोस्तों, वेलकम बैक टू दा चटपट टॉइ टिवी, मेरा नाम है रायन, आज की वीडियो में मैं फ्री फायर और बीजी एमाई में यूस की जाने वाली स्कार टॉइगन की अन्बोकसिंग करने वाला हूँ तो मैंने 3-4 दिन पहले M4 टॉइगन की वीडियो बनाई थी, वो टॉइगन पुरी तरीके से बस्ट मोड में चल रही थी, आप लोगों ने देखा था और आप लोगों को काफी जादा पसंद आई थी वो टॉइगन, ये जो टॉइगन आप देख रहे हो, फुली अटोमेट मोड में भी हम चला सकते हैं, ये भी एक बैटरी ओपरेटेड टॉइगन है, और इसकी जो रेंज है, 20 मीटर तक ये टॉइगन शूट कर सकती है, तो इसके अंदर हमें 7-8 mm के क्रिश्टल बॉलेट्स डालने होते हैं, ये जो टॉइगन है, मैंने आपको लास्टेम बताया है, और इसके अंदर किस तरह से क्रिस्टल बॉलेट्स डाल कर इसे यूज करना है, सारी चीज़ें दी गई है, यहाँ पर जो है, मैं आप लोगों से कुशन पूछने वाला हूँ, अगर आप फ्री फायर या फिर बीजी एमाई या फिर सी ओडी खेलती हो, तो आपने अभ को भी जरूर से अन कर देना, ताकि मैं जबी भी नई वीडियो डालो, वो वीडियो अब सबसे पहले देख सको, तो चलो हमारी टॉइगन आ चुकी है, बाहर, तो अभी सारी चीज़ें निकाल कर इस टॉइगन को फटा-फट से असंबल कर लेते हैं, इसके साथ हमें मिलते ग्लासिस, 500 mAh की रीचारजबल बैटरी, इस बैटरी को में तकरीबन वन आवर तक रीचारज करना होता है, यह है इसका स्टैक बैटरी जो है मैं इसके अंदर डालनी होगी, और पीछे की तरफ से काफी अच्छा डिजाइन भी दिया हुआ है, और काफी अच्छी मेटरिय से बना हुआ है, इसका स्टैक, और यह रही इसकी मैगजीन, इसके जितने भी वाटर बुलेट्स होते हैं, इसी के अंदर हमें लोड करने होते हैं, यह हमारे टॉइगन का नॉजल, यह रहा इसका स्कोब, सबसे पहले हम लगाएंगे इसकी नॉजल, बहुत आसाना है इसे और फिर लगाएंगे इसका स्टैक, स्टैक लगाने से पहले इसकी बैटरी को यहाँ पर लगा देंगे हम लोग, स्टैक इसके उपर बैट चुका है, यहाँ से चाहिए तो हम इस स्टैक को बाहर भी निकाल सकते हैं, पुल करके और यहाँ पर इसका ओन-off स्विच दिया हुआ है, तो अभी क्या चीज़े लगा लेते हैं, तो यहाँ पर है इसका मैगजीन, यह भी लगा दिया मैंने, और बचा है, इसका स्कोप, यह भी लगा देते हैं, फटाफट से, तो सारी चीज़े मैंने इस पर असेंबल कर ली है, अभी मैं आपको यह टॉइगन का फटाफट से ओवर्विव दे दूँगा, उसके बाद बाहर चलेंगे, इसे पूरी तरीके से टेस्ट करने के लिए, इसके मैंकजिन के अंदर आप सारा मेकानिजम देख सकते हूं, यह पूरी तरीके से ट्रांस्परेंट है, और अल इसका जो लिख है, पूरी तरीके से बीजी एमाई और फ्री फायर में जो स्कार है, उसी तरह का ही नजर आता है, स्टैक काफी अच्छा लगा मेरे को इसका और यहां पर जो ग्रिप है, काफी अच्छी देखने को मिलते है, यहां पर इसका अन-off स्विट, यहां से अगर आप इसे अन-off करते हो, तो तभी यह काम करेगी, मैंने अभी इसे आफ कर दिया है, तो देख रहे हो, अभी काम नहीं करेगी, और यहां पर इसका जो मेकानि अन-off कर दो, यहां पर दिया हुआ है, सामनी की और जो गृब दी हुए है, काफी अच्छी देखने को मिलते हैं, यहां पर एमिंग करने के लिए, यह भी दिया हुआ है, अगर यहां पर मैं अपो बता दो हो, यहां से भी आप एमिंग कर सकते हो, यह स्कोप अपर हटाने तो और रॉल बिल्ट कॉलिटी काफी मस्ता है देखने में काफी अच्छी दिखाई देती है यह टॉइगन और पुरी तरीके से फुली अटमिटी के तो चलो दोस्तों भी चलते हैं बाहर तो इस टॉइगन को जो है मैं पहली बार FPS मोड में ट्राइ करने वाला हूँ देखते हैं FPS मोड में टॉइगन किस तरह की दिखाई देती है उसके बाद मैं मैं आपको इसकी एमिंग भी टेस्ट करके बताने वाला हूँ और पावर भी टेस्ट करके बताने वाला हूँ तो चलो भी चलते हैं बाहर गईस फर्स परसन मोड में हमा इसके अंदर बुलेट्स यहां से डालना होता है मैं इसके अंदर में इसके अंदर में इसके अंदर बुलेट्स डाल लिये है अंदर में इसके अंदर आपके अंदर बुलेट्स यहां से लिये है तो गाइस देख रहे हो यह जो टॉइगन है इतनी फास्ट तरीके से शूट कर सकती है अनुस बहुत जादा स्ट्रॉंग है इस टॉइगन के सामने गिर भी नहीं रहा है भाई साब गिर गया यार तो दोस्तों आप लगोंने देख लिए यह जो टॉइगन है कितनी जादा पाउरफुल है और कितनी स्पीड तरीके से यह शूट कर सकती है तो मेरे पास जितनी भी टॉइगन्स है उन सारे टॉइगन्स में से यह जो है सबसे जादा स्पीड है यार इसकी एकदम फटाफट से शूट करने लगती है जस्त आपको यह ट्रिगर पकड़ कर रखना होता है और इसकी जो बैटरी भी है काफ़ी अच्छी तरीके से चल जाती है अगर आप इसे एक बार चार्ज करते हो तो इस टॉइगन को आप तकरीवन एक से देड़ घंटे तक यूज भी कर सकते हो तो इस टॉइगन के अंदर एक प्रॉब्लम लगी मेरे को वो भी मैप को बता देता हूँ इसकी यह जो मैगजीन है मैगजीन के अंदर जो एक इस तकरीवन तकरीवन 200-200 बुलेट्स आप डाल सकते हो इस टॉइगन की स्पीड के कारण इसके अंदर जो बुलेट्स है सिर्फ आपको 30 सेकंड के अंदर ही खतम हो जाएंगे इतनी ज्यादा फास्ट तरीके से यह जो टॉइगन है शूट कर सकती है तो इस वज़े से इसके जो बुलेट्स है काफी फास्ट तरीके से खतम हो जाता है आपको फास्ट तरीके से इसके अंदर लोड करना होता है यह एक ही प्रॉब्लम लगी मेरको बाकी एकदम सूपर हिट टॉइगन लगी गा इस मेरको है तो अभी फिलहाल यह जो टॉइगन है आउट आफ स्टॉक चल रही है जैसे ही स्टॉक में आ जाएगी आप अमेजॉन से जाकर खरी सकते हो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो चलो दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ शौट आउट आज मैं दूँगा दस लोगों को शौट आउट तो यहां पे सबसे पहला नाम आ जाता है शौरिया गौतम, रीमा सिंगह, मंधार कवालगे, असद नारेजो, कृष्णा कुमार, रतंदीप, महेश, अयान, कृष्णा साहा, हरी राने थैंक्यू दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए, अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शौट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे, लाइक, नीचे कर दीजे, कमेंट, कमेंट करने के बाद आपका नाम भी ज़रू से टाइप कर देना दोस्तों, तैकि मैं आपक उसके साथ तब तक के लिए बाई दोस्तों